हाँ जी बच्चों, नेक्स्ट जो हमारा मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है that is screw gauge. It is used to measure the thickness of very small uh, size objects, like if you want to find the thickness of a wire. अगर आपके पास एक wire है, आप उसकी थिकनेस, मोटाई फाइंड करना चाहते हो तो आप screw gauge की हेल्प लेते हो। It works on the principle of micrometer screw. Basically जैसे हमारे पास वो नट बोल्ट सिस्टम होता है, स्क्रू होता है, उस सिस्टम पर ये काम करता है। कैसे काम करता है, let us discuss various parts of screw gauge. इसमें बच्चे हमारे पास जो दो मेन पार्ट्स होते हैं वो ये होते हैं कि एक हमारे पास लीनियर स्केल होता है, इस this is called linear scale, जो इस तरह से हॉरिजॉन्टल है, और लीनियर स्केल को हम लीनियर स्केल में से हम pitch को फाइंड करते हैं, pitch की अभी बात करते हैं। एक हमारे पास circular scale होता है, ये वाला, ठीक है। अब ये जो ऊपर वाला circular scale है इसको ना हम घुमा सकते हैं, ये इस तरह से रोटेट किया जा सकता है ऑन the linear scale. जैसे नट के ऊपर बोल्ट हम घुमा सकते हैं ना, उसी तरह से जैसे आपने देखा होगा कि भी हमारे पास अगर एक इस तरह से एक वो है, पेच बोल दो, नट बोल दो, है ना, उस पर इस तरह से ना आ, इस तरह से क्रेविंग्स होती हैं, उसके ऊपर हम किसी नट को ऐसे घुमाते हैं। ये आपने आपने डेली लाइफ में ये चीज़ देखी होगी, ये बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, डेली लाइफ में आम देखते हैं हम इस चीज़ को। इस तरह से उसके ऊपर एक नट लगा हुआ है, ठीक है, इसको नट बोलते हैं, बोल्ट बोलते हैं। अगर हम इसको ऐसे घुमाएं, नट को ऐसे घुमाएं, तो ये इस डायरेक्शन में मूव करता है या इस डायरेक्शन में मूव करता है। अगर हम उसको बंद करें, अगर हम उसको खोल लें तो इस डायरेक्शन में मूव करता है। तो जो रोटेशन होती है, रोटेशन देने से क्या होता है कि जो नट होता है it move some linear distance, it move some linear distance. Rotation देने से नट जो है कुछ लीनियर डिस्टेंस या तो इस डायरेक्शन में जाएगा अगर आप बंद कर रहे हो, अगर आप खोल रहे हो तो इस डिस्टेंस में जाएगा, इस डायरेक्शन में जाएगा। तो ये जो प्रिंसिपल है, इस प्रिंसिपल के ऊपर screw gauge को डिजाइन किया गया है। ये जो circular scale है इसके ऊपर बना गया ना, इसको ऐसे घुमा सकते हैं हम। अगर हम इसके इसको अगर हम घुमाते हैं तो क्या होता है, ये इस तरफ मूव करता है ये वाला ऑब्जेक्ट, और ये जो बीच में स्पेसिंग है ए और बी के बीच में जो डिस्टेंस है ये वेरी करता है यहाँ से। अब मान लो मेरे पास एक रोड है, इस तरह की एक रोड है, इस रोड की हमें थिकनेस फाइंड करनी है, तो हम क्या करते हैं, इस रोड को यहाँ पर इन बिटवीन ऐसे रख लेते हैं और इसको यहाँ पर फिक्स करके इस पोजीशन पर रख के हम नट को यहाँ से जो circular scale है उसको घुमाना स्टार्ट करते हैं। तो इसको घुमाते घुमाते जब ये कम्प्लीटली यहाँ तक पहुँच जाता है उसके बाद ये फर्दर मूव नहीं करता, वहाँ पे हम रुक जाते हैं, वहाँ पे हम फाइनल रीडिंग लेते हैं। रीडिंग कैसे लेते हैं उसको मैं अभी आपको एक्सप्लेन करता हूँ। रीडिंग से पहले हम एक दो चीज़ें डिफाइन करेंगे, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है pitch. ये जो pitch है वो वही है जैसे मैंने अभी आपको बताया कि जब हम इसको रोटेशन देते हैं, रोटेशन देने से ये कुछ लीनियर डिस्टेंस मूव करता है। तो pitch की जो डेफिनेशन वो है the distance moved on linear scale कि ये कितना आगे या पीछे मूव किया अपॉन नंबर ऑफ रोटेशंस, या you can say per unit rotation. मतलब अगर आपने इसको एक बार कंप्लीटली थ्री सिक्सटी डिग्री से घुमा दिया, circular scale के जीरो आपके सामने है, आपने इसको एक बार कंप्लीटली घुमा दिया, जीरो वापस ले आए, तो जब आप एक कंप्लीट रोटेशन दे दी तो ये कितने मिलीमीटर या कितने सेंटीमीटर यहाँ से मूव किया, that is basically pitch, that linear distance divided by number of rotations. एक एग्जांपल से pitch को समझते हैं। फॉर एग्जांपल आपने इसको वन रोटेशन दी, वन रोटेशन आपने कंप्लीट इसको दे दी, ठीक है, और वन रोटेशन देने से क्या हुआ, ये जो लीनियर स्केल है इस पे जो स्मॉल डिवीजन्स बनी हुई हैं, यहाँ पर हर एक डिवीजन जो बच्चे है वो वन मिलीमीटर के बराबर होती है। जैसे आप हमारा main scale होता है, vernier calliper में भी main scale था, सिमिलरली वैसे ही यहाँ पर है हर एक डिवीजन की जो वैल्यू है that is one millimetre. अब एक रोटेशन देने से समझ लेते हैं कि यहाँ पर ये एक डिवीजन आगे या पीछे मूव कर गया, तो that means ये वन मिलीमीटर मूव कर गया। एक रोटेशन देने से एक डिवीजन आगे पीछे चला गया ये, तो इसका मतलब यहाँ पे जो pitch होगी that will be the linear distance one millimetre divide by number of rotation which is one, तो pitch is one millimetre, ठीक है, ये हो सकता है। एक और एग्जांपल देख लेते हैं। सेकंड एग्जांपल में समझ लो कि भाई हमने इसको फाइव रोटेशंस दी, जब हमने इसको फाइव रोटेशंस दी तो ये मूव किया let us suppose one millimetre, ठीक है, फाइव रोटेशंस देने पर ये वन मिलीमीटर मूव किया, तो उस केस में फिर क्या होगा, उस केस में जो pitch हो जाएगी very simple, one millimetre divide by five, तो it will be one by five millimetre, ये pitch हो जाएगी। तो pitch जो है बच्चे वो इस तरीके से हम कैलकुलेट कर सकते हैं, it is equal to the distance moved on linear scale upon number of rotations. अब pitch से फिर least count निकाला जाता है, ठीक है, तो least count की डेफिनेशन देखते हैं। हाँ जी, least count कैसे निकलेगा, least count निकलेगा pitch ऑफ the screw, जो भी pitch आपने कैलकुलेट करी है, divided by the total number of divisions on the circular scale. ये जो circular scale है इस पर कितनी डिवीजन्स हैं उससे डिवाइड कर देना है। फॉर एग्जांपल अभी आपको नजर आ रहा है जीरो, तो जीरो के बाद ये पांच है, फिर आगे दस होगा, ऐसे पूरा बैकवर्ड से घूम के जब हम यहाँ पे पहुंचे नाइन्टी फाइव आ गया, फिर यहाँ पे हंड्रेड। तो इस पर्टिकुलर केस में we have hundred divisions, hundred divisions on the circular scale, यहाँ पर ऐसा है। और pitch अभी हमने कैलकुलेट करी है, pitch जैसे मैंने बोला कि let us suppose one rotation gives you one millimetre, तो इसका मतलब pitch है वन मिलीमीटर, तो फिर इसका मतलब least count कितना आ जाएगा, pitch one millimetre divided by number of divisions on circular scale. तो pitch को अगर आप हंड्रेड से डिवाइड करोगे तो ये होगा zero point zero one millimetre. This is the least count of screw gauge. ये जो least count है ये कॉमनली अवेलेबल जो हमें मिलते हैं क्लासेस में, स्कूल्स में, या आम तौर पे जो screw gauge यूज किया जाता है उसका least count इतना होता है।
ठीक है जी, कितना होता है? Zero point zero one mm. Let us compare it with vernier calliper. Vernier calliper का जो least count था that was zero point one mm. Screw gauge का जो least count आया है वो आया है zero point zero one millimetre. Means it is actually equal to one by tenth of one millimetre, है ना। vernier calliper can measure एक बटा दस ऑफ वन मिलीमीटर। एक बटा दस मतलब दसवां हिस्सा तक वो मेजर कर सकता है। वन मिलीमीटर का जो टेंथ पार्ट है वहां तक की मेजरमेंट वो हमें बता सकता है। If this is one millimetre, इसको दस हिस्सों में डिवाइड कर दो तो उसका जो टेंथ पार्ट है, इतना small distance vernier calliper measure कर सकता है। लेकिन screw gauge उससे भी ज़्यादा प्रिसाइज है। हम यहाँ पे वर्ड यूज करते हैं precise, more precise. Screw gauge उससे भी ज़्यादा प्रिसाइज है क्योंकि इसका least count और छोटा है। Zero point zero one mm का मतलब है it can measure one by hundred part, सौवां हिस्सा ऑफ वन मिलीमीटर। इतना स्मॉल डिस्टेंस ये मेजर कर सकता है। मतलब जो ह्यूमन हेयर है, ह्यूमन हेयर की थिकनेस अप्रॉक्सीमेटली ये फाइंड कर सकता है। मतलब इतना प्रिसाइज इंस्ट्रूमेंट जो होता है, उस जितना मतलब इंस्ट्रूमेंट प्रिसाइज होता है उतना उसका least count छोटा होता है। इस बात का ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब एक दो एग्जांपल्स देखते हैं, रीडिंग से ही अभी रिलेट करते हैं। देखो, मान लो आपको बोला गया कि ये हमारे पास एक रोड है, हमें इस रोड की थिकनेस फाइंड करनी है, डायमीटर कह लो या थिकनेस कह लो, ठीक है, वो कितनी है। तो अगर आप vernier calliper से मेजर करोगे तो बच्चे हमारी रीडिंग कुछ इस तरह की आ सकती है, two point three four millimetre, millimetre नहीं centimetre, sorry, two point three four centimetre, ठीक है, इतनी आ सकती है। और अगर आप screw gauge से मेजर करोगे तो आप एक और डिजिट बता सकते हो, two point three four five centimetre. अगर मैं इसको मिलीमीटर में लिखूं तो it is twenty three point four millimetre, और अगर मैं इसको मिलीमीटर्स में लिखूं तो ये है twenty three point four five millimetre, ठीक है। बात वही है, सेंटीमीटर को मिलीमीटर में कन्वर्ट करना है तो टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, ओके। अब यहाँ से दो डेसिमल प्लेसेस मिल रहे हैं मुझे, इस केस में मुझे तीन डेसिमल प्लेसेस मिल रहे हैं, जिसमें ज़्यादा नंबर ऑफ डेसिमल प्लेसेस मिलेंगे इन the reading, वो रीडिंग जो है वो मोर प्रिसाइज होगी, उतनी ज़्यादा उतने ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड इंस्ट्रूमेंट से ये रीडिंग ली गई है। रीडिंग को देखते ही बताया जा सकता है कि भाई इस रीडिंग का जो least count है, इस रीडिंग वाले मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट का जो least count है वो zero point zero zero वन सेंटीमीटर है। और इसको देखते बताया जा सकता है कि इसका जो least count है, जीरो खुद से लगाना है, पॉइंट के साथ पॉइंट लगाना है, जीरो वन सेंटीमीटर है। तो रीडिंग देख के भी आप बता सकते हो कि ये vernier calliper वाली रीडिंग है और ये screw gauge वाली रीडिंग है। अगर हम मिलीमीटर में भी बात करें तो same thing is here, zero point one mm, बात वही है, चाहे आप सेंटीमीटर्स में लिखो चाहे आप मिलीमीटर्स में लिखो। और यहाँ पर same reading zero point zero one mm least count हमें दे रही है। ठीक है, तो मतलब अगर ज़्यादा प्रिसाइजली चीज़ों को मेजर करना है तो screw gauge यूज़ करना पड़ेगा। चलिए एक हम एग्जांपल से least count और कैलकुलेट करते हैं। A screw gauge has fifty divisions on circular scale. तो जो इसका circular scale है उसके ऊपर पचास डिविजन्स हैं, ये गिवन है। It moves zero point five millimeter in one complete rotation. और ये इसकी pitch दे दी गई कि जब हम इसके circular scale की एक कंप्लीट रोटेशन करते हैं तो ये कितना मूव करता है, zero point five mm. Find least count, हमें इसका least count निकालना है तो बहुत आसान है, पहले pitch लिख लेंगे। pitch is, वो तो गिवन ही है क्वेश्चन में zero point five mm, क्योंकि वो कह रहा है कि एक कंप्लीट रोटेशन कर रहे हैं और ये जो डिस्टेंस मूव करता है zero point five mm move कर रहा है, तो it is given, ये हमने लिख लिया। least count का formula pitch upon number of divisions, fifty से इसको डिवाइड करना है, तो वही आंसर आ गया zero point zero one mm. तो बात वैसे भी हो सकती है इसमें circular scale पर फिफ्टी डिविजन्स हैं, बट वो जो pitch है वो भी हाफ है, zero point five mm है, तो वही बात है। इसका least count भी उतना ही है जितना पिछले वाले का था। अगर यहाँ पर वन एम एम ही हम मूव करते फिर हमारे पास least count डिफरेंट आता। तो इस तरह से screw gauge काम करता है। अब रीडिंग की भी बात करते हैं, least count निकालना सीख लिया। अब हम सिंपल रीडिंग की बात करते हैं कि सिंपल रीडिंग कैसे ली जाती है। देखो जी, एक हमारे पास लीनियर स्केल है, ये मैं यहाँ पे बना रहा हूँ। यहाँ पे उस लीनियर स्केल पे यहाँ पे कहीं ना कहीं जीरो मार्क होता है, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, यहाँ पे वन, तो ये वन सेंटीमीटर का स्केल है, main scale, ठीक है। लीनियर स्केल जो होता है वो main scale होता है, ज़्यादातर जो हम मीटर स्केल यूज़ करते हैं सेम वही होता है। और यहाँ पर हर एक डिवीज़न जो है वो मिलीमीटर्स में है।
ओके, और एक हमारे पास circular scale है जो इसके ऊपर अभी मैं बना रहा हूँ। circular scale की अपनी एक ज़ीरो है, ठीक है। जब ये कंप्लीटली बंद होता है यहाँ से, यहाँ पर ए जो है इसका, यहाँ बी है, अगर बी और ए दोनों आपस में मिले हुए हैं, वहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, ठीक है, उस पर्टिकुलर केस में इसकी ज़ीरो और जो हमारा circular scale होता है, ये मैं circular scale बना रहा हूँ ऊपर, ये वाला ग्रीन कलर में, उसकी भी एक ज़ीरो है जो ऐसे बनी हुई है ज़ीरो, वो मैच करते हैं। ये वाली ज़ीरो इस ज़ीरो से अगर मैच कर रही है, लीनियर स्केल की ज़ीरो और circular scale के ऊपर जो डिवीजन है बच्चे वो ऐसे हैं, हंड्रेड डिवीजन हैं ऐसे करके, लेकिन when there is no object in between the jaws, मतलब आपने इसको कंप्लीटली बंद कर दिया, तो उस केस में क्या होना चाहिए, circular scale की ज़ीरो लीनियर स्केल की ज़ीरो से मैच होनी चाहिए। अगर ऐसा है, if zero points of both the scales match with no objects, then it does not have any error. तो उसमें एरर नहीं होगा, ठीक है। zero error की बात कर रहा हूँ, zero error वाला केस भी हम बताएंगे। जब आपने इसको कंप्लीटली बंद कर दिया और दोनों जीरोस आपस में मैच हो रही हैं, तो मीन्स जो screw guage है वो बिल्कुल सही है, उसमें कोई zero error नहीं है। अब उस केस में जब आपने रीडिंग लेनी है तो ऐसे ली जाती है, रीडिंग जो होगी वो होगा main scale रीडिंग। ये main scale रीडिंग कहाँ पे होती है, on linear scale. Linear scale पे हम देखेंगे कि हमारा जो ये circular scale है कहाँ तक पहुंचा, आगे पीछे कितना मूव किया, प्लस नंबर ऑफ डिवीजन जो यहाँ पर भी मैच करेंगी वो हम देखेंगे कि यहाँ circular scale की कौन सी वाली डिवीजन इस जीरो लाइन के सामने आ रही है, वो डिवीजन देखेंगे, इनटू least count. ये हमारा फॉर्मूला है। अभी हम इसको करके देखते हैं, देखें ध्यान से, एक केस बना के दिखाते हैं आपको। मान लो हमने यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट रखा, उसको रखने से लीनियर स्केल के ऊपर यहाँ पे जो जीरो थी उसके बाद एक दो तीन चार पाँच एक, बस यहाँ तक, और उसके बाद हमारा जो circular scale है वो ऐसे बना, लाइक this, ठीक है। और circular scale की जो डिवीजन आ रही है इसके सामने ये वाली जो लाइन है, उस लाइन के नीचे एक दो तीन, यहाँ पे लिखा गया है let us suppose forty, ठीक है, ऐसे फोर्टी लिखा गया है यहाँ पे।
इस लाइन के नीचे तीन डिवीजन छोड़ के फोर्टी लिखा गया, ठीक है। इस तरह से है हमारी सिचुएशन। अब हम देखेंगे कि ये रीडिंग किस किसके बराबर है, कैसे लिखेंगे इस रीडिंग को। ओके, least count हमने पहले फाइंड कर लिया zero point zero one mm, ये हमारा least count है। चलो यहाँ देखते हैं। सबसे पहले आपने लिखनी है main scale reading. Main scale reading यहाँ से पता चलेगी। अगर circular scale इसके बीच में होता, जीरो से फर्स्ट डिवीजन के बीच में कहीं पे होता, तो main scale रीडिंग होती जीरो। अगर वन और टू वाली डिवीजन के बीच में आता तो main scale रीडिंग होती वन, मीन्स अगर यहाँ पे आता। लेकिन अभी ये कहाँ जा रहा है, this is one, this is two, three, four, five, six divisions complete हो चुकी हैं, सेवन्थ अभी नहीं आई। ध्यान से सुन लो, सिक्स डिवीजन्स यहाँ तक कंप्लीट हैं, सेवन्थ ने अभी आना था, लेकिन circular scale जो है हमारा वो उसके आगे आ गया, ठीक है। तो जो main scale रीडिंग है बच्चे वो यहाँ से काउंट करनी है, main scale reading linear scale से काउंट करनी है। जो भी डिवीजन आपके पास नजर आ रही है, जो भी आपके सामने नजर आ रही है, ठीक है, लास्ट डिवीजन जो आपको नजर आ रही है वो रीडिंग होती है। तो लास्ट डिवीजन जो हमें नजर आ रही है वो है सिक्स डिवीजन। तो ये जो सिक्स डिवीजन है, हर एक डिवीजन की वैल्यू वन मिलीमीटर है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे main scale reading is six millimetre plus. अब हम देखेंगे स्मॉल एन क्या है, मतलब कौन सी डिवीजन जो है वो इस जीरो लाइन के सामने आ रही है। तो यहाँ पर let us suppose forty है, फिर उसके बाद ऊपर की तरफ हमारा स्केल चल रहा है, यहाँ पर फोर्टी फाइव है, ठीक है, ऐसे हम घुमा रहे थे, यहाँ फोर्टी है, ऊपर कहीं फोर्टी फाइव है। तो इसके सामने मेरे पास जो है फोर्टी के बाद फोर्टी वन आया, टू आया, फोर्टी थ्री आया। तो let us suppose forty three number division जो है वो इसके सामने है। तो N is forty three into least count, least count is zero point zero one mm. ये अब इसको सॉल्व करेंगे तो six point four three mm ये हमारे पास फाइनल रीडिंग आ गई है। इसको अगर आप सेंटीमीटर्स में लिखना चाहते हो तो zero point six four three centimetre. यहाँ पर लास्ट वाला डिजिट बहुत इंपॉर्टेंट है, वो आपको बता रहा है कि भाई हम कहाँ तक जाके इसको मेजर कर रहे हैं। हम जो मेजर कर रहे हैं इसको one by hundred parts of mm तक मेजर कर रहे हैं, ठीक है। तो this is the final reading. एक और एग्जांपल करते हैं। ये हमारे पास फिर से लीनियर स्केल है, इसके ऊपर यहाँ पे था ज़ीरो, एक, दो, मैं थोड़ा अभी जूम करके बनाता हूँ, तीन, चार और पाँच, छः, सात और यहाँ है आठ, नौ और ये है दस। ये टेन डिविजन्स हैं हमारे पास, ठीक है। अब जो हमारे पास circular scale है बच्चों, वो let us suppose यहाँ तक आ रहा है, जब आपने कोई ऑब्जेक्ट रखा यहाँ पे in between A and B, ये ए जॉ था, ये बी था, यहाँ पर आपने कोई ऑब्जेक्ट रखा, उस ऑब्जेक्ट को रखने से जो circular scale है वो यहाँ आ गया, तो this is your circular scale. ठीक है, अब circular scale की जो डिवीजन है इसके सामने वो मैं आपको बता ही देता हूँ डायरेक्ट कि वो कितनी आ रही है। ये हमारे पास आ रही है let us suppose fifty two number divisions. हम इसको काउंट कर लेते हैं, जब आप एक्सपेरिमेंट करोगे तो इसको काउंट करना आसान होता है, कई बार डायग्राम से भी काउंट करना होता है। तो let us suppose जो एन की वैल्यू है वो फिफ्टी टू है, मैंने डायरेक्ट लिख दी, तो जो हमारे पास रीडिंग आएगी इस केस में वो कितनी आएगी। पहले आपने main scale देखना है, main scale में लास्ट डिवीजन कौन सी नजर आ रही है, this is first, this is second, this is third, है ना। तो थर्ड डिवीजन आपको लास्ट नजर आ रही है, तो तीन एम एम तो कंप्लीट है, थ्री मिलीमीटर्स प्लस समथिंग, वो प्लस समथिंग है नंबर ऑफ डिवीजन जो मैच कर रही है जीरो लाइन के सामने जो आ रही है circular scale की division, fifty two into least count. तो इस तरह से आपने करना है, ठीक है, main scale reading plus n times least count. तो ये आंसर आ गया three point five two millimetre. इस तरह से बच्चों हम screw gauge की रीडिंग लेते हैं। ये अभी मैं उस केस की बात कर रहा हूं when there is no zero error, मैं इसमें कुछ ऐड या सब्ट्रैक्ट नहीं कर रहा। हमारा जो इंस्ट्रूमेंट है वो बिल्कुल ठीक है। जब हम उसको कम्प्लीटली बंद कर देते हैं यहाँ पर तो ज़ीरो से ज़ीरो मैच होती है। अगर ऐसा होता है तो least count में कोई zero error, तो screw gauge में कोई zero error नहीं है। चलिए अब हम zero error भी देख लेते हैं, पॉजिटिव किसको बोलना है, नेगेटिव किसको बोलना है। zero error क्या होता है? When the two studs A and B of the screw gauge are brought in contact and if the zero of the circular scale does not coincide, ठीक है, does not coincide with the reference line, अगर ये दोनों कोइंसाइड नहीं कर रहे रेफरेंस लाइन के साथ, then the screw gauge has an error, this error is called zero error. हाँ जी, तो दो तरह का होता है बच्चों, एक होता है पॉजिटिव zero error. हाँ जी, पॉजिटिव zero error में क्या होता है, the zero error is said to be positive if zero of the circular scale lies below the reference line. Reference line के नीचे अगर जीरो आ रही है तो इसको हम पॉजिटिव zero error बोलेंगे। And if the negative if the zero is above the reference line then it is negative zero error, तब ये नेगेटिव zero error होगा। देख लो आप, ये रेफरेंस लाइन है, जीरो उसके ऊपर जा रही है। कब की सिचुएशन है ये? जब आपने ए और बी स्टड्स को कंप्लीट आपस में कॉन्टेक्ट में ले गए हैं, उस केस में अगर जीरो ऊपर है रेफरेंस लाइन के तो this is negative zero error, और अगर जीरो नीचे है तो this is positive zero error. इस केस में कितनी डिविजन्स नीचे हैं वो आपने देखना है। तो यहाँ पर एक और दो, दो डिविजन्स नीचे है ना जीरो, तो जो zero error आएगा प्लस प्लस लगाएंगे आप, plus two times least count, this will be the zero error. मतलब इस केस में zero error है two into zero point zero one millimetre and that is zero point zero two mm.
ये इसमें पॉजिटिव zero error आ गया। जीरो उसके नीचे होनी चाहिए रेफरेंस लाइन के। इस केस में आ, ऐसे आप लिखो चाहे ना लिखो, नेगेटिव है आप माइनस लगा दो, देख लो कितनी डिवीजन्स ऊपर हैं। यहाँ पर टू डिवीजन्स ऊपर चली गई है जीरो, तो यहाँ पर जो zero error है वो है minus two into zero point zero one M M means minus zero point zero two millimetre. अब जब आपने फाइनल रीडिंग लिखनी है बच्चे, वो सेम वैसे ही लिखनी है जैसे मैंने बताया था। Final reading is observed reading, जो आपने ऑब्जर्व किया ये किसके साथ है, विद फॉल्टी इंस्ट्रूमेंट, जिसमें फॉल्ट है, जिसमें zero error है, उससे जो आपने ऑब्जर्व किया माइनस zero error. तो ये हमारे पास रिलेशन है फाइनल रीडिंग के लिए। फॉर एग्जांपल हम पॉजिटिव zero error की बात कर रहे हैं, तो उस केस में जैसे अभी हमने फाइनल रीडिंग ऑब्जर्व रीडिंग मान लो फॉल्टी से निकाली थी, मान लो जो अभी हमने निकाला three point five two millimetre for example, उसमें से अगर हम ये पॉजिटिव zero error की बात करें तो ये सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, zero point zero two M M इसमें से सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो आंसर आएगा three point five zero M M. और अगर इसकी बात करें तो दो बार माइनस आएगा, ये ऐड हो जाएगा लास्ट आंसर में, तो इसको zero error बोलते हैं। तो ध्यान देना है, जीरो अगर रेफरेंस लाइन के नीचे है तो पॉजिटिव एरर, जीरो अगर रेफरेंस लाइन के ऊपर है तो नेगेटिव एरर, ठीक है। बस ये इतना सा फंडा आपने ध्यान में रखना है। और एक चीज़ बताऊं आपको, आप इसको नब्बे डिग्री पे घुमा के नंबर लाइन से भी बोल सकते हैं। जैसे मान लो नब्बे डिग्री पे घुमा देते हैं इसको, ये हमारे पास रेफरेंस लाइन है और ये ऊपर वाला circular scale है, ठीक है, ये circular scale है, ये नीचे वाली रेफरेंस लाइन है। मैंने नब्बे पे घुमा दिया, ऐसे घुमाना नब्बे पे, ठीक है। अब देखो, अगर तो आपकी ज़ीरो इस तरफ है पॉजिटिव वाली साइड पे तो पॉजिटिव zero error है, और अगर आपकी ज़ीरो नेगेटिव वाली साइड पे है तो नेगेटिव zero error है। सेम चीज़ है जैसे मैंने यहाँ पे बताई। Which of the following is most precise device for measuring length? सबसे प्रिसाइज कौन सा है? ये vernier calliper है, इसकी ट्वेंटी डिवीजन्स हैं ऑन the sliding scale, ठीक है। अब twenty divisions on the sliding scale हैं तो इसका मतलब है हमें इसका least count निकालना आना चाहिए। तो least count कैसे निकालेंगे? देखो स्लाइडिंग स्केल पे हमने जो किया था, हमने किया था टेन डिवीजन्स वाला, जिसका हमने least count निकाला था। हमने बोला था nine M S Ds main scale divisions is equal to ten V S Ds, ten vernier scale divisions.
ऐसे निकलता है least count. दोबारा से देखो, ये किसी vernier calliper के लिए है जिसके main scale वाले डिवीजन्स नाइन और दूसरे टेन है। वहाँ हम एक एम एस डी की वैल्यू निकाल लेते हैं, सॉरी एक वी एस डी की वैल्यू निकाल लेते हैं। One V S D is nine by ten M S D, ठीक है। और फिर हम least count निकालते हैं ऐसे, least count होता है main scale डिवीजन में से वर्नियर स्केल डिवीजन को माइनस करना होता है, तो one M S D minus zero point nine M S D. इसको सॉल्व करके हम लिखते हैं zero point one M S D, main scale division. Main scale division होती है मिलीमीटर्स में। तो ये least count होता है जो कॉमन वाला vernier calliper है, कॉमनली अवेलेबल। लेकिन यहाँ पे ट्वेंटी बोल रहा है, तो इसमें कैसे लिखेंगे, इसका least count देखो nine main scale divisions, main scale divisions मतलब मिलीमीटर्स, नाइन मिलीमीटर्स, क्योंकि main scale पे एक डिवीजन वन मिलीमीटर के बराबर होती है, is equal to twenty V S Ds, twenty vernier scale divisions. तो एक वी एस डी की वैल्यू यहाँ पे नाइन बाय ट्वेंटी मिलीमीटर आ गई, ठीक है, नाइन बाय ट्वेंटी मिलीमीटर। तो least count इस केस में होगा वन मिलीमीटर, वन मिलीमीटर वही हो गया ना main scale division, minus nine by twenty millimetres. तो इसको सॉल्व करेंगे तो twenty minus nine divide by twenty millimetre, तो ये बन गया कुछ इलेवन बाय ट्वेंटी मिलीमीटर्स, ठीक है। इलेवन बाय ट्वेंटी मिलीमीटर जो है इस वर्नियर का least count है। इलेवन बाय ट्वेंटी को भी सॉल्व कर लेते हैं, ये आ जाएगा zero point double five millimetres. तो ये इसका least count हो गया वर्नियर का पहले केस में। सेकंड केस में screw gauge जिसकी pitch वन मिलीमीटर है, हंड्रेड डिविजन्स हैं, इसका least count का फॉर्मूला होता है pitch upon number of divisions on circular scale which is hundred, zero point zero one millimetre. अब दोनों में से देखो कौन सा छोटा है, ये छोटा है, वो screw gauge का least count सबसे इससे छोटा है वर्नियर से। लेकिन लास्ट वाला जो इंस्ट्रूमेंट है that is optical instrument that can measure the length within a wavelength of visible light. तो ये ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट पता कौन सा है, माइक्रोस्कोप। ये माइक्रोस्कोप है और माइक्रोस्कोप जो है पता कितना डिस्टेंस से मेजर कर सकता है, वो कह रहा है इसकी जो रेजोल्यूशन है, रेजोल्यूशन वही होती है least count, कम से कम वो कितना देख सकता है, डिफरेंस कितना बता सकता है। तो वो कह रहा है wavelength of visible light. Wavelength of visible light पता किस रेंज में होती है, ये होती है अगर मैं रेड लाइट की बात करूं तो six thousand into ten to the power minus ten metre, मतलब six into ten to the power minus seven metre.
माइनस सेवन मीटर का फैक्टर आ गया यहाँ पे, ठीक है। तो ये देखिए ये सबसे छोटा है, ये जो इसका least count है मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट का ये सबसे छोटा है। तो इसका मतलब सबसे प्रिसाइज होगा ये वाला ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट जो within the wavelength of visible light की लेंथ को भी मेजर कर सकता है, ठीक है। तो सबसे प्रिसाइज वाला इंस्ट्रूमेंट ये है सी, तो इसका आंसर है सी। तो इस तरह के क्वेश्चंस जो हैं कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ये भी एक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है कि screw gauge के बारे में अगर हमें ये पता है कि भाई screw gauge की pitch जो है अगर वो वन मिलीमीटर है और कह रहा है उसके circular scale पे टू हंड्रेड डिविजन्स हैं, तो उसका least count आ जाएगा हमारे पास one by two hundred zero point zero zero five millimetres, ठीक है। तो इतना स्मॉल least count आ जाएगा। अब कह रहा है कि क्या ऐसा हो सकता है कि हम इसकी एक्यूरेसी को और बढ़ा दें, इसका least count और ज़्यादा बढ़ा दें। कैसे बढ़ा दें? Number of divisions on circular scale को इंक्रीज करते रहे। आर्बिट्रेरीली क्या बढ़ाई जा सकती है एक्यूरेसी, मतलब जितनी हमारी मर्जी है उतनी बढ़ा दे। कैसे बढ़ाएंगे? Number of divisions on circular scale पे बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ और उससे एक्यूरेसी बढ़ती जाएगी। Is it possible? ये क्वेश्चन है। तो answer is no, it is not possible. Why? क्योंकि देखो जब आप एक circular scale है लाइक this, इस तरह से हमारे पास एक circular scale है जिसको आपने रीड करना है, तो टू हंड्रेड डिविजन्स छोटी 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 है वहाँ पे ना, तो आप उनको अभी देख पा रहे हो। अगर आप उसको नेक्ड आई से नहीं देख पा रहे तो you are using some lens, तो लेंस की हेल्प से आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि कौन सी डिवीजन जो है सामने मैच करती है, इतना देख पा रहे हो। लेकिन लेंस की रेजोल्यूशन भी है जो हम कितनी बढ़ा सकते हैं मैक्सिमम। तो बात यह है कि एक लिमिट आ जाएगी, मतलब इतनी स्मॉल डिवीजन्स को यहाँ पर एक तो बनाना डिफिकल्ट हो जाएगा, दूसरा अगर बन भी जाएंगी तो जो हमारी आई की रेजोल्यूशन है उस पर भी डिपेंड करता है कि क्या हम ये रीडिंग ले पाएंगे या नहीं ले पाएंगे। तो दो सौ तीन सौ तक तो बात बन जाती है, लेंस की हेल्प से भी हम देख लेते हैं, बट ये ये नहीं है कि आप थाउजेंड डिविजन्स लगा दो यहाँ पर और थाउजेंड डिविजन्स लगाने के बाद least count और बढ़ा दो, ऐसा least count और छोटा कर दो, it is not possible. तो ये भी कंसेप्चुअल क्वेश्चन था, ठीक है। तो answer is no because of limit of resolution, limit of resolution of human eye. अच्छा बच्चे, ये लिमिट ऑफ रेजोल्यूशन के बारे में बात करते हैं। ये क्या होता है? लिमिट ऑफ रेजोल्यूशन का मतलब होता है कि जो ह्यूमन आई है वो क्या इन दो अलग अलग लाइंस को डिफ्रेंशिएट कर पा रही है कि ये अलग अलग है। अगर ये बहुत पास पास हो लाइक this, अभी भी आपकी जो आई है इनको डिफ्रेंशिएट कर सकती है कि ये दोनों अलग अलग लाइंस हैं, बट अगर मैं और पास ले आऊँ, इसके बिल्कुल साथ जोड़ दूँ, अगर आप अभी लेंस से देखोगे तो आपको लगेगा कि यहाँ पर थोड़ी कम इंटेंसिटी है इन बिटवीन, बट अभी आप दूर से देखोगे तो आपको ये सिंगल लाइन भी लग सकती है। तो लिमिट ऑफ रेजोल्यूशन ये होती है the ability of eye to resolute Two closely placed object, ठीक है, the limit of eye to resolute, resolute का मतलब to differentiate two closely placed objects, that is limit of resolution of human eye. ऐसे लिखना है, सिक्सटीन main scale डिविजन्स है ना, सिक्सटीन कह रहा है main scale डिविजन्स हैं और जो मैच कर रही हैं ट्वेंटी वी एस डी के साथ, वर्नियर स्केल डिवीजन। यहाँ से एक वी एस डी की वैल्यू निकालनी है जो होगा sixteen by twenty M S D. Sixteen by twenty को सॉल्व करेंगे तो हमारे पास ये फैक्टर चला जाएगा एट पे, और eight divide by ten zero point eight M S D. This is one V S D. Now least count is one M S D minus one V S D. This is the formula for least count. अब main scale डिवीजन की वैल्यू है, वो कह रहा है कि vernier calliper has one millimetre marks on the main scale, तो वन एम एस डी की वैल्यू है वन मिलीमीटर, ठीक है। और यहाँ पर भी हम zero point eight M S D put करेंगे तो mean zero point eight millimetres, तो one minus zero point eight. तो this is next question, twenty nine M S D, उसने बोला main scale divisions is equal to thirty V S D. One V S D आ गया twenty nine by thirty M S D. Least count का फॉर्मूला बताओ जी क्या होता है, कौन बताएगा?
Sir M S D minus V S D.
हाँ very good, one M S D minus one V S D. अब यहाँ एम एस डी ऐसी रहने देना अभी, लेकिन वी एस डी को twenty nine by thirty M S D put करना है, ठीक है, ऐसे। ओके, तो ये आ गया thirty minus twenty nine by thirty main scale divisions, ठीक है। तो ये आ गया one by thirty main scale division, ठीक है। अब उसने बोला है कि हर किसी आ, उसकी वैल्यू जो है, यहाँ एक लाइन लिखी गई है कि the smallest division on the main scale is half degree. अभी हाफ डिग्री के बराबर है, मिलीमीटर के बराबर नहीं बोला, हाफ डिग्री बोला। तो हमें मतलब यहाँ पता चल गया कि एम एस डी की value zero point five degree है, यहाँ पुट कर देंगे तो least count बन गया one by thirty into zero point five degree. M S D की वैल्यू ये दी गई है ना ज़ीरो पॉइंट फाइव डिग्री, इसको सॉल्व कर लेंगे। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, ये ना actually zero point five degree जो है इसको हाफ डिग्री लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं हाफ, ठीक है, डिग्री। तो ये हो गया one by sixty degree, one by sixty degree, ठीक है। तो one by sixty degree is one minute, उसको ऐसे लिखते हैं मिनट को। ये कैसे, देखो बच्चों मैंने बोला था एक डिग्री में सिक्सटी मिनट्स होते हैं, तो मतलब वन मिनट जो होता है वो वन बाय सिक्सटी डिग्रीज होता है। इस चीज को याद रखना। तो वहीं से आया, मैंने जीरो पॉइंट फाइव को वन बाय टू लिखा, उसको लिख सकते हैं one by sixty degrees, one by sixty degrees one minute, तो answer is one minute. Good, ठीक है। चलिए, तो इस तरह के क्वेश्चंस, ये ये वाला क्वेश्चन जेई का क्वेश्चन है, ठीक है। हाँ जी, चलो बच्चों, तो कैसे करना है, two full turns, two full turns on circular scale gives one millimetre, है ना। तो पहले pitch कैसे निकालनी है, pitch होता है distance, linear distance moved which is one millimetre upon number of rotations, है ना। तो वो टर्न्स जो है, नंबर ऑफ रोटेशंस, वो दो हैं इसमें, ध्यान से, एक नहीं है, टू फुल टर्न्स बोला उसने। वो मतलब वो कह रहा है कि जो circular scale होता है उसका least count का, उसका screw guage का, उसको दो बार घुमाया, ऐसे एक बार पहले घुमाया, जीरो सामने आया, फिर दूसरी बार घुमाया, फिर जीरो सामने आया। तो इतना घुमाने से जो लीनियर डिस्टेंस मूव किया main scale का, वो वन मिलीमीटर है, a distance of one millimetre on main scale. तो pitch यहाँ पर है one millimetre divided by two, zero point five M M की pitch है। अभी उसने बोला कि भाई जो circular scale की डिवीजन है फिफ्टी है, ठीक है। तो least count होता है pitch divided by number of divisions on circular scale. Five से फाइव कटा, वन आया, नीचे टेन है, तो आंसर आ गया zero point zero one millimetre. This is the least count. फिर वो कह रहा है उसका जो zero error है बाद में ऐड करेंगे। While measuring the diameter of thin wire, a student notes that the main scale reading is three M M. तो रीडिंग कैसे लेते थे, मैंने कल बताया था। रीडिंग में आपने पहले लेनी है main scale reading plus N जो डिवीजन मैच हो रही है इनटू least count. तो main scale रीडिंग कह रहा है थ्री मिलीमीटर वो देख रहा है, और फिर number of circular scale division जो एन है in line with main scale is thirty five. तो जो मैचिंग डिवीजन होती है, this is called the number of circular scale division which is in line in line with the main scale matching division, वो थर्टी फाइव है और least count zero point zero one है। इसको सॉल्व किया, ये भी मिलीमीटर में है, इसको सॉल्व किया three point three five millimetre. तो एक तो इतना मुझे पता लग गया, ये मेरे पास ऑब्जर्व्ड रीडिंग है जो उस स्टूडेंट ने उस screw guage से फाइंड करी, बट उसमें zero error भी है, zero error है उसमें जीरो पॉइंट थ्री का, minus zero point zero three M M का zero error है। तो फाइनल रीडिंग कैसे लेते हैं, final reading is, final reading का फॉर्मूला होता है बच्चों, जो आपने ऑब्जर्व करी है minus zero error. तो this is the formula. Observe reading हमारे पास है three point three five millimetre minus zero error which is minus zero point zero three millimetre. ये गिवन है ना नेगेटिव, तो नेगेटिव साइन साथ में लगाना है, तो आंसर आएगा थ्री पॉइंट थ्री एट, दोनों ऐड हो जाएंगे मिलीमीटर। तो this is the right answer. Aditya का भी आंसर ठीक था। चलो, तो इस तरह से I hope अभी आपको screw gauge की रीडिंग लेनी आ गई। अब देखो जेईई मेंस का क्वेश्चन देखो कितना आसान है, जो कभी कभी ऐसे क्वेश्चन भी आ जाते हैं। देखो ये जेईई मेंस में आया हुआ है कि भाई एक स्टूडेंट है, उसने एक रोड का डायमीटर लेंथ मेजर करनी है और उसने वो लेंथ लिखी है three point five zero centimetre, ये उसका आंसर है। कौन सा इंस्ट्रूमेंट उसने यूज किया है? देखो मीटर स्केल नहीं यूज कर सकता, मीटर स्केल का least count होता है zero point zero point zero one centimetre. This is the least count of metre scale. Next है vernier calliper. Vernier calliper where hundred ten divisions of V C matches with nine divisions in the main scale and main scale has ten divisions in one centimetre. तो बी ऑप्शन का जो least count होगा, ये मीटर स्केल का लिखा, मीटर स्केल का ये नहीं आएगा, मीटर स्केल है ना वो सेंटीमीटर स्केल होता है। मीटर स्केल का जो least count बच्चे आपने मानना है वो ये मानना है जीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर, ठीक है। vernier calliper का least count हमें पता है, vernier calliper वही आम वाला है, कॉमन वाला, ten divisions matches with nine divisions in main scale, और main scale पे दस डिविजन्स हैं इन वन सेंटीमीटर। तो बी ऑप्शन वाला जो ऑब्जेक्ट है, जो इंस्ट्रूमेंट है, उसका least count है बच्चे zero point zero one centimetre और we can say zero point one millimetre. हमें पता है ना कि vernier calliper एक सेंटी एक मिलीमीटर का दसवां हिस्सा मेजर कर सकता है, और एक मिलीमीटर का दसवां हिस्सा मतलब सेंटीमीटर का सौवां हिस्सा मतलब जीरो पॉइंट जीरो वन। तो this is second option, ये सही है। screw gauge, screw gauge का तो least count और कम है, उसका है zero point zero zero one centimetre. अगर screw gauge से मेजर करता तो रीडिंग ये होती three point five zero zero centimetre. जितना least count है उतने डेसिमल प्लेसेस तक रीडिंग जाती है। देखो तीन डेसिमल प्लेसेस least count में आएंगे, तीन डेसिमल प्लेसेस रीडिंग में होंगे। दो डेसिमल प्लेसेस least count में आएंगे तो रीडिंग में भी दो डेसिमल प्लेसेस होंगे, ये ध्यान रखना। और लास्ट वाला भी एक screw gauge है जिसमें फिफ्टी डिविजन्स हैं circular scale पर और pitch वन एम एम है, तो इसका least count कितना हुआ डी ऑप्शन का। screw gauge के लिए फॉर्मूला होता है pitch divide by number of divisions on circular scale, तो वन बाय फिफ्टी, तो ये बन गया zero point zero two M M, ठीक है जी।
तो किसका least count मैच कर रहा है? ये बी ऑप्शन वाले का। तो बी ऑप्शन मतलब vernier calliper से ये वाली रीडिंग ली गई है, ठीक है बच्चों, तो इसका ध्यान रखना। ये मीटर स्केल का least count zero point one centimetre होता है ना, ज़ीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर को आप वन मिलीमीटर बोलते हो ना। मीटर स्केल के ऊपर जीरो मार्क यहाँ होता है, तो एक डिवीजन की जो वैल्यू होती है that is one millimetre. है कि diameter of a cylinder is measured using a vernier calliper with no zero error. Zero error तो नहीं है इसमें। It is found that the zero of vernier lies between zero of vernier lies between five point one zero centimetre and five point one five centimetre of the main scale. ठीक है, मतलब कि भाई जैसे ये main scale है, यहाँ पर कहीं है five point one zero centimetre और फिर उसके बाद है five point one five centimetre, और वर्नियर स्केल की जो ज़ीरो है, the zero of the vernier scale that lies in between here. ठीक है, यहाँ पे कहीं पे लाई कर रही है लाइक this. वो नहीं पता कहाँ कर रही है, बट इसके कहीं पर उसने ये नहीं बताया कि फाइव पॉइंट वन ज़ीरो और फाइव पॉइंट वन वन के बीच में लाई कर रही है, ऐसा नहीं बताया उसने, एक बड़ी रेंज ले ली, उस रेंज में कहीं पे लाई कर रही है। ओके, फिर बोला कि जी वर्नियर की फिफ्टी डिवीजन्स हैं which is equivalent to two point five four five centimetre. अब इसका मतलब क्या हुआ, लिख लेते हैं फिफ्टी वी एस डी किसके बराबर बोल रहा है, two point four five centimetres. ठीक है, four point two point four five centimetre, ये दे दी एक चीज़ उसने। आ, उसके साथ बोला the twenty fourth division of V C exactly coincide with one of the main scale divisions, और वो एन की वैल्यू है, ये जो ट्वेंटी फोर है this is the value of N, जो मैचिंग डिवीजन है that is twenty four, N दे दे दिया। Okay, the diameter of cylinder is, हमें रीडिंग बतानी है। तो बात यह है कि एक तो zero error नहीं है, ये हमें थोड़ा सा बेनिफिट हो गया। दूसरी चीज़ है least count, अगर हमें पता चल जाएगा तो we will get answer. Least count कैसे निकाल लेंगे वो हम देखते हैं। अब देखो जहां पर ज़ीरो आ जाए ना, जिस उसके बीच में, जैसे फाइव पॉइंट वन ज़ीरो से लेके फाइव पॉइंट वन फाइव के बीच में ज़ीरो आ रही है, तो उससे पिछली वाली जो डिवीज़न होती है उसको main scale रीडिंग लेते हैं। इसका आपने ध्यान रखना है, that is main scale reading. तो मैं यहाँ लिख देता हूँ कि जो main scale रीडिंग है, जो जो डाटा मुझे मिल रहा है मैं वहाँ से देख रहा हूँ क्या क्या चीज़ें मेरे पास है। main scale रीडिंग है फाइव पॉइंट वन ज़ीरो सेंटीमीटर, तो मुझे main scale रीडिंग भी मिल गई, मुझे एन भी मिल गया। फॉर्मूला इसका यही होता है main scale reading plus N times least count. तो ये दोनों चीज़ें मुझे मिल गई हैं, बट मुझे least count कहीं से निकालना पड़ेगा। वो कैसे निकाला जाता है उसके लिए भी डाटा गिवन है, आपके सामने है। देखो वन वी एस डी की वैल्यू हमें चाहिए होती है least count निकालने के लिए, क्योंकि least count का फॉर्मूला होता है one M S D minus one V S D, ये हमें पता है ना। तो वी एस डी पहले निकालना पड़ेगा। वन वी एस डी होगा two point four five divide by fifty centimetre, just fifty नीचे ले गए, वही चीज़ें जो हम हमेशा करते हैं। इसको सॉल्व करेंगे, zero point zero four nine centimetre आ गया। तो वी एस डी की वैल्यू मुझे पता लग गई, यहाँ पुट कर देंगे। One M S D, M S D की वैल्यू भी निकालनी है, minus zero point zero four nine centimetre. अच्छा, वन एम एस डी कितना है, main scale डिवीजन कितनी है, ये रही है आपके सामने main scale डिवीजन, इसकी वैल्यू कितनी है देखो कैसे पता चलेगी, इसमें से इसको माइनस करके पता चल जाएगी। तो main scale division is five point one five minus five point one zero centimetre. ऐसे निकालते हो ना main scale डिवीजन की वैल्यू, main scale डिवीजन की वैल्यू किसी भी स्केल पे ऐसे निकालते हो ना आप। तो ये कितना आ गया, ये आ गया zero point zero five centimetre. This is the value of one main scale division जो यहाँ पुट करेंगे। इसको सॉल्व करेंगे तो आंसर आएगा zero point zero zero one centimetre. ये least count है। अभी आपको least count भी मिल गया, एन भी मिल गया, एम एस आर भी मिल गया, सबको यहाँ पुट करो। एम एस आर मतलब main scale reading which is five point one zero centimetre plus N मतलब ट्वेंटी फोर इंटू, इसको सॉल्व करेंगे तो फाइव पॉइंट वन वन तक तो आएगा ही, उसके बाद आ जाएगा टू फोर। जब आप ट्वेंटी फोर को इससे मल्टीप्लाई करके इसमें ऐड करोगे तो ये आ जाएगा। तो this is the answer to this problem. Option number देख लो, ऑप्शन नंबर बी। तो ये एडवांस में आया हुआ क्वेश्चन, ठीक है। वही सारा कुछ यूज किया, बस डाटा देने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है कि बच्चे कंफ्यूज हो जाएं। पहले ऐसे बोला होता था कि भाई एक वैल्यू की जो main scale है उसकी एक वैल्यू जो है वो एक डिवीजन की वैल्यू वन मिलीमीटर है। अब उसको ऐसे दे दिया कि भाई जो ज़ीरो है vernier calliper की वो फाइव पॉइंट वन ज़ीरो से लेके फाइव पॉइंट वन फाइव के बीच में है, तो मतलब ये main scale रीडिंग आ गई। डिवीज़न की वैल्यू आपने बतानी है तो डिवीज़न की वैल्यू इसमें से इसको माइनस करके डिवीज़न की वैल्यू आ गई। least count निकालना है, ये फैक्टर निकाला, फॉर्मूले में पुट किया और आंसर आ गया।